नमस्कार, आदाब। Sarhad Ke Do Rukh के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। पाकिस्तानी मकबूजा Gilgit बल्तिस्तान में PTDC hotel और रेस्ट हाउसेज को लीज पर देने की तैयारी। पाकिस्तानी मकबूजा Jammu Kashmir में बिजली बोहरान से परेशान आवाम का एहतजाज। और Srinagar में इंटरनेशनल पेंचेक सिलाट फेडरेशन की जानिब से कौमी सतह का रेफरी और ज्यूरी कोर्स मुनक्किद। पाकिस्तानी मकबूजा Gilgit बल्तिस्तान सयाहती लिहाज से एक ऐसे मराकिज़ के तौर पर उभर सकता है जिसका दुनिया में कोई सानी नहीं, लेकिन पाकिस्तान हुक्मरानों की पॉलिसियों की वजह से Gilgit बल्तिस्तान की सयाहती सलाहियत कभी उभर कर मंजर आम पर नहीं आ सकी। दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के उरूज पर आने से पाकिस्तान और फिर उसके नाजायज़ कब्जे वाले Gilgit बल्तिस्तान में सयाहत मुतासिर होती रही है। पाकिस्तान किसी बहाने से यहाँ आने वाले सयाहों पर पाबंदी आयद कर देता है। इसके ज़रिए यहाँ के मकामी बाशिंदों से उनकी कमाई का ज़रिया छिनता है। इस बार तो पाकिस्तान ने यहाँ मौजूद बेहद नामचीन तमाम PTDC hotel और रेस्ट हाउसेस को पाकिस्तान के निजी इदारे ग्रीन टूरिज्म को लीज पर देने का फैसला लिया है, जिसकी पूरे खित्ते में जमकर मुखालफत हो रही है।
जो सयाह पाकिस्तानी मकबूजा Gilgit बल्तिस्तान आकर मकामी बाशिंदों की आमदनी का जरिया बनते हैं, उन्हें यहाँ आने से लेकर रुकने तक बेशुमार मसाइल का सामना करना पड़ता है। ऐसे में पाकिस्तान का एक फैसला यहाँ के अवाम पर भारी पड़ने जा रहा है और वो फैसला वहाँ मौजूद पाकिस्तानी टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन यानी PTDC के होटल और एक दर्जन से ज़्यादा रेस्ट हाउस को लीज पर देने का है। बिना किसी बिट के एक निजी इदारे के हाथ में पाकिस्तानी मकबूजा Gilgit बल्तिस्तान की बेशकीमती जायदाद को जिस तरह सौंपा जा रहा है, उसकी भरपूर आवाज़ में मजम्मत की जा रही है। अवाम सड़कों पर उतर चुके हैं और हुकूमत से तीखे सवाल पूछ रहे हैं।
लीगली सरकार किसी भी अपनी चीज़ को लीज आउट कर सकते हैं, लेकिन एक उसका एक बाकायदा प्रोसेस मौजूद है। जिस तरह से ठेके दिए जाते हैं, बड़े बड़े ठेके दिए जाते हैं, तो उसका एक तरीक़ाकार मौजूद है, पेमरा के तहत उसको टेंडर किया जाता है। इसी तरह से अगर सरकार यहाँ की PTDC hotels को और रेस्ट हाउसेज को अगर लीज आउट करना चाहते हैं तो ये भी हम उसमें किसी भी मुखालफत नहीं करेंगे, क्योंकि हम कानून के तालिब इल्म हैं। तो हम चाहते हैं कि सरकार इसको बाकायदा ओपन टेंडर के जरिए टेंडर तलब करें और जो भी इसका अभी ये देखा जा रहा है कि मतलब 29,000 रुपये में पूरा बहुत बड़ा जो है होटल माहाना किराए पे दे दिया जा रहा है और बाज़ जगहों पे सुनने में आ रहा है कि एक एक कमरे के कनाल की कीमत जो है वो 29 रुपये, कहीं भी 35 रुपये में किराए पे दी जा रही है। तो अगर इसके ऊपर ओपन बिडिंग होगी, ओपन टेंडर होगा, तो खुद हमारे यहाँ इस इलाके के ऐसे हमारे सरमाएदार मौजूद हैं जो कि लाखों करोड़ों रुपए जो है इनमें इसके मद में दे सकते हैं।
ऐसा कहा जा रहा है कि ग्रीन टूरिज्म कोई आम कंपनी नहीं है, बल्कि इसका सीधा ताल्लुक पाकिस्तानी फौज के बड़े अफसरान से है। पंजाब सूबे से वाबस्तगी रखने वाली इस कंपनी को जिस तरह कौड़ियों के मोल में अरबों की जायदाद दी गई है, उससे बेशुमार सवाल उठ रहे हैं। ये पूरा तरीक़ेकार सवालों के घेरे में आ चुका है। जाहिर सी बात है कि ऐलान होते ही इस फैसले की सख्त मुखालिफत शुरू हो गई है, क्योंकि इसका दूरगामी असर सयाहत और रोजगार दोनों पर पड़ेगा।
गिलगित बल्तिस्तान में पिछले 76 सालों से जो जुल्म और ज़्यादतियाँ होती आई, तो इसी असना में काफ़ी कमेटीज़ बनी, काफ़ी जद्दोजहद हुई, लेकिन कोई गिलगित बल्तिस्तान की नैया को पार नहीं लगा सका। कोई ना कोई बीच रास्ते में उनको हर्डल आई, वो बीच रास्ते से उनको हटना पड़ा। तो इसी वजह से मैंने तमाम उलमाए कराम और बल्तिस्तान के गिलगित बल्तिस्तान के स्टेक होल्डर से राब्ता करने के बाद एक तहरीक का आगाज़ किया। एक जद्दोजहद के लिए, एक लंबे अरसे के लिए मुस्तकिल मिजाजी के साथ रहने के लिए एक तहरीक का ऐलान किया। तो इसका मकसद यही है, बुनियादी सहूलियात जो भी हमारे हुकूक है, बुनियादी हुकूक है, और जो हमारे वसाइल आजकल गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो हमारे वसाइल पे कब्ज़े हो रहे हैं, तो इन कब्ज़ों को रोकना है।
ये हुकूमत की पॉलिसियां ही हैं जिसके चलते पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में दिलकश मनाजिर सयाहों के लिए तरस जाते हैं। सयाहती मौसम में भी सयाह यहाँ का रुख करने से कतराते हैं। वजह उनके यहाँ रहने, घूमने और खाने पीने के मुकम्मल इंतजामात और बुनियादी ढांचे की अदम दस्तयाबी है। अव्वल तो सयाह यहाँ पहुँच ही नहीं पाता और अगर आ गया तो कई तरह के मुश्किलात से घिर जाता है। फिर भी यहाँ की खूबसूरती देखकर जो लोग आना भी चाहते हैं, उन्हें आने से रोकने के लिए पाकिस्तान कुछ न कुछ रुकावट हायल करने की कोशिश करता है। अवामी मुखालिफत की रहनुमाई कर रही अवामी एक्शन कमेटी की माने तो पाकिस्तानी हुक्मरान और यहाँ काबिज़ हुकूमत ने यहाँ की वाहिद इंडस्ट्री सयाहत का बेड़ा गर्क कर रखा है। हुकूमत के मनमाने फैसलों की जिंदा मिसाल है PTDC hotels और रेस्ट हाउस को लीज पर देना।
ग्रीन टूरिज्म कंपनी का जो अमल था वो बिल्कुल गलत था। इन्होंने गैर कानूनी तरीके से वन बिट के जो कानून से इन्होंने जो खुफिया टेंडर किया, हम उस तरीके के खिलाफ है। बाकी ये है अवामी मिल्कियती अराजी, मैं शुरू दिन से बोलते आया हूँ, मैंने आवाम को भी कहा है कि हम किसी स्टेट सब्जेक्ट रूल को नहीं मानते, किसी लैंड रिफॉर्म को नहीं मानते, ये तमाम तर ज़मीनें हमारी है। तो इस हमारे वसाइल पे जो भी काबिज होगा, चाहे वो ग्रीन टूरिज्म कंपनी के नाम से हो, चाहे वो मलिक अरसलान नामी कोई शख्स हो, या इसके पीछे जो कोई भी इदारा हो, या सूबाई हुकूमत हो, या गवर्नर हो, जो भी मौजूद हो, हम इनको अपनी धरती माँ पे काबिज होने नहीं देंगे। और अगर ये लोग जबरन इधर काबिज होने के उस पे दर पे आएंगे तो इंशाअल्लाह हम इनको ईंट का जवाब पत्थर से देंगे।
होटल इंडस्ट्री से जुड़े लोगों की कमर तो ज़रूरत से ज़्यादा टैक्स, अफसरों की मनमानियों और करप्शन ने पहले ही तोड़ दी है। ज़रूरत इस बात की थी कि साफो सफाफ कार्रवाइयों के तहत हुक्मरान खुद सयाहती शोबे के फ़रोग के लिए इकदाम उठाए। सस्ता लोन देने और चुकाने से मुतालिक पॉलिसी नाफिज कर सयाहत से जुड़े लोगों को राहत दी जा सकती थी, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान में ऐसे इकदाम सिरे से गायब हैं। जब कमाई का आधा से ज़्यादा पैसा रिश्वत और टैक्स में चला जाए तो सयाहती शोबा कहाँ से कामयाब होगा? और ऊपर से ऐसे मनमाने फैसलों का असर पूरी इंडस्ट्री पर पड़ना शर्तिया तय है।
पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान से अब चलते हैं Jammu Kashmir की जानिब। यहाँ के नौजवानों में इंडोनेशियन मार्शल आर्ट पेंचेक सिलाट काफी मकबूल है। इसे बढ़ावा देने की सिम्त में Jammu Kashmir के मुख्तलिफ इलाकों में आए रोज खेल मुकाबले और सरगर्मियां चलाई जाती रही हैं। हालिया दिनों Srinagar में इंटरनेशनल पेंचेक सिलाट फेडरेशन की जानिब से कौमी सतह का रेफरी और जूरी कोर्स मुनक्किद किया गया। इसका मकसद मार्शल आर्ट के इस फॉर्म के कायदे कानून की बेहतर जानकारी देना और इसकी बारीकियों से खेल के कोच, रेफरी और जूरी को आगाह करना था, ताकि खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस में किसी भी तरह की गलती की कोई गुंजाइश ना रह जाए और खेल मुकाबलों के दौरान सटीक फैसले किए जा सके।
Jammu Kashmir में पेंचक सिलाट को बढ़ावा देने के लिए इंतजामिया पूरी शद्दोमद से कोशां है। इसके लिए कभी कौमी और बैरूनी सतह के खेल मुकाबले कराए जाते हैं तो कभी पेंचक सिलाट से जुड़े तरबियती प्रोग्राम मुनक्किद किए जाते हैं। जैसा कि हालिया दिनों Srinagar शहर में इंटरनेशनल पेंचक सिलाट फेडरेशन की जानिब से कौमी सतह का 3 रोज़ा रेफरी और ज्यूरी कोर्स का एहतमाम किया गया।
कौमी सतह के इस Programme में मुल्क के सभी रियासतों से 180 से ज़्यादा कोच, रेफरी और ज्यूरी ने शिरकत की और इन्हें सिखाने और बताने के लिए बैरूनी ममालिक से इस खेल के माहिरीन ने भी शिरकत की। इसका मकसद पेंचिक सिलाट के कायदे कानून से कोचों और रेफरीज को बेदार करना था।
मकसद ये है कि हम गेम को अच्छा तभी बना सकते हैं जब गेम के रेफरीज और कोचेस बेटर होंगे। तो हम हर साल ये करते हैं और हर 2-3 साल में इंटरनेशनल कोर्स करते हैं। तो ये हमने इंटरनेशनल बाहर से मंगाए हैं और हम हर स्टेट में अलग से भी कोचेस करते हैं।
पेंचिक सिलाट में खेल मुकाबलों के दौरान खिलाड़ियों से किसी भी तरह की गलती न हो, इसके लिए ज़रूरी है कि इस खेल से जुड़े लोगों को इसकी तमाम बारीकियों से आगाह कराया जाए। इन्हीं सब बातों को बैनुल अक़वामी सतह के माहिरीन की जानिब से इस कोर्स में कवर किया गया। इसके लिए जहां एक तरफ इन्हें लेक्चर दिए गए, तो वहीं दूसरी जानिब इंटरैक्टिव सेशन में मुतअद्दिद सवालात के ज़रिए इनकी मालूमात का अंदाज़ा भी लगाया गया।
यहाँ पे अभी रेफरीशिप कोर्स हो रहा है। यहाँ पे इंडोनेशिया से आए हैं टीचर्स हमें सिखाने के लिए। मैं एक इंटरनेशनल एथलीट रह चुकी हूँ। इंटरनेशनल लेवल पे मैंने अपनी इंडिया को ये किया है, रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो अभी हमारा कोर्स 3 दिन का रहेगा, सुबह 9:30 से लेके 5 बजे तक रहेगा। ये बहुत बेनिफिट। मैं एक्चुअली अभी कोचिंग भी करा रही हूँ खुद एज अ कोच। मैं भी इलाहीबाग स्टेडियम में हूँ, तो उसलिए मुझे बच्चों के लिए रेफरीशिप कोर्स करना पड़ेगा ताकि मैं उनको रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में बता सकूँ।
Jammu Kashmir के खेल इंतजामिया की मुस्बत कोशिशों का ही समरा है कि मुख्तलिफ खेलों में ज़्यादा से ज़्यादा मकामी नौजवान पेशा वराना तरीके से आगे आ रहे हैं। इसके लिए Jammu Kashmir इंतजामिया की जानिब से जहां एक तरफ स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ सेंटर और स्टेडियम्स तैयार किए जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी जानिब मकामी खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस और तकनीक को बेहतर बनाने के लिए बैरूनी ममालिक के माहिरीन की मदद ली जा रही है, जैसा कि इस Programme में यकीनी होता हुआ दिखाई भी दे रहा है। इसके ज़रिए शामिल लोगों को पेंचक सिलाट खेल के बारे में तफसील से जानने का मौका मिला।
सर, हम यहाँ पे हमारे इंटरनेशनल दो कोचेस आए हैं, हमारा रेफरी जूरीज कोर्स हो रहा है। तो हमने पहले भी किया था ऑनलाइन जब लॉकडाउन के टाइम में, और अभी हमारा वो पर्सनली यहाँ पे आए हैं फिजिकली हमें कोर्स करवाने के लिए, तो हम उसके लिए आए हैं क्योंकि हम काफ़ी टाइम से परसिल आर्ट में जुड़े हुए हैं। तो इंडिया में वो पेंचक सिलाट के नाम से है और मैं दिल्ली से हूँ और मैं अभी लास्ट मैंने अपने स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं हम एज ए कोच और रेफरी। तो जो नए रूल्स आते हैं वो हमें बच्चों तक पहुंचाने होते हैं, जब हम उनको सिखाते हैं उस टाइम भी, और जब हम एज ए जूरी बैठते हैं तो हमें वो चीज़ें पता होनी चाहिए जिससे हम अच्छा डिसीजन ले सके, फेयर डिसीजन ले सके।
जिस्मानी और ज़हनी तौर पर चुस्त रखने और सेल्फ डिफेंस में कारगर मार्शल आर्ट्स के अलग अलग खेलों में मकामी नौजवानों का जोश व जज्बा काबिल तारीफ है। ऐसे में कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर मुनक़िद होने वाला प्रोग्राम यकीनन खिलाड़ियों, कोच और माहिरीन के लिए मालूमात में इजाफा करने वाला है।
मौजूदा दौर सोशल मीडिया का दौर है। आजकल खबरों को जानने, अपनी राय रखने और खबरों के तबादला ख्याल में माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स का खूब इस्तेमाल हो रहा है। तो आइए एक नजर डालते हैं कुछ अहम पोस्ट पर।
सरदार नासिर अजीज खान ने एक्स पर पोस्ट किया है कि हथकड़ियों में जकड़े हुए पाकिस्तानी मकबूजा Jammu Kashmir के शायर अहमद फरहाद को पुलिस ने दहशतगर्दी और कत्ल के झूठे मुकदमे में कोर्ट में पेश किया। कौम परस्त तंजीम UKPNP इनकी फौरी रिहाई का मुतालबा करती है। सेंगे सेरिंग ने एक्स पर तंज कसते हुए पोस्ट किया है कि पाकिस्तानी फौज बेहद सख्त मेहनत करने वाला इदारा है जो कभी खाली नहीं बैठती, लेकिन ढंग से कोई काम भी नहीं करती। अब वो पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की ज़मीनें गैर कानूनी तरीके से हथियाने में लगे हुए हैं। इसके मुखालिफत में ज़िला अस्तौर में अवाम एहतजाज कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ की 100 एकड़ जंगल की ज़मीन पाकिस्तानी फ़ौज ने हथिया ली है। पामीर टाइम्स ने एक्स पर पोस्ट किया है कि हज़ारा शाहराह के करीब गिजर से रावलपिंडी जाने वाली नेटको की बस का टायर फटने से उसमें आग लग गई। इसकी वजह से पूरी बस जलकर खाक हो गई। इंफॉर्मेशन NPR Bandipora ने एक्स पर पोस्ट किया है कि जिला बांदीपोरा के डिप्टी कमिश्नर शकीलुर रहमान ने पीर बाबा में राजदान टॉप गेस्ट हाउस का इफ्तिताह किया। जिंदा दिल कश्मीर ने एक्स पर पोस्ट किया है कि श्री बाबा अमरनाथ गुफा के मुक़द्दस मनाजिर श्री अमरनाथ जी यात्रा 2024 की शुरुआत 29 जून से होगी और 29 अगस्त तक चलेगी। इसका रजिस्ट्रेशन 15 अप्रैल से शुरू हो चुका है।
आइए अब नजर डालते हैं पाकिस्तानी मीडिया में भारत मुखालिफ खबरों की सच्चाई की जांच पड़ताल करने वाले हमारे खुसूसी सेगमेंट झूठ का पर्दा फाश पर। इसमें हमारे नाजरीन को पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पर नश्र होने वाली झूठी खबरों की हकीकत से रूबरू करवाया जाता है।
नाज़रीन, मकबूजा Jammu Kashmir की बात करते हैं, जहां भारतीय फौजियों ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में ज़िला पुलवामा में मज़ीद 2 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया है।
पाकिस्तान का बड़बोला चैनल PTV Islamabad में बैठे आला हुक्मरानों को खुश करने के लिए जिन दो दहशतगर्दों को मासूम बताने के लिए शोर मचा रहा है, उनका ताल्लुक लश्कर तैयबा से है और उनमें से एक साल 2015 से सरगर्म रहा टॉप कमांडर रियाज अहमद डार था। वो Jammu Kashmir में हुए दहशतगर्दाना हमलों में मुलव्विस था और उनकी काफ़ी वक्त से भारतीय हिफाजती अमले को तलाश थी। इनपुट के बिना पर जिला पुलवामा के निहामा इलाके में चलाए गए हिफाजती अमले के जॉइंट ऑपरेशन के दौरान लश्कर के दोनों आतंकियों को ढेर करने में कामयाबी मिली।
हालांकि दहशतगर्दी का सफाया पाकिस्तान और उनके खास चैनल PTV को रास नहीं आ रहा है और PTV आंखें मूंद कर दहशतगर्दों को बेगुनाह बताने में लगा हुआ है।
पाकिस्तानी मकबूजा Jammu Kashmir में बिजली बहरान हर दिन तशवीशनाक सूरत अख्तियार करता जा रहा है। खासकर गर्मियों के दिनों में बिजली बहरान गहरा होता जाता है। हर साल ये क्राइसिस बढ़ती जा रही है। यहाँ पर मकामी हुकूमत बिजली फराहम कराने की बजाय बहाने बनाने और अपना इक्तिदार बचाने में ही लगी हुई है। इक्तिदार बचाने का मकसद लेकर बैठे मकामी हुक्मरान बहाने बनाने में लगे हुए हैं। कभी कहते हैं कि दरिया में पानी कम हो गया है, कभी कहते हैं कि मौसम गर्मा में दिक्कतें पेश आती ही हैं। इन बेसिर पैर के बहानों की वजह से जहां हुकूमत की किरकिरी हो रही है, वहीं मकामी अफराद के लिए बिजली ख्वाब की मानिंद हो गई है और अवाम फिर से एहतजाज पर उतर आए हैं।
जून के महीने में जब गर्मी और उमस अपने उरूज पर है, मुजफ्फराबाद के अवाम एक बार फिर सरापा एहतजाज हैं। ये शहर की सबसे बड़ी रिहायशी बस्ती है और यहाँ के अवाम का देरीना मुतालबा है बिजली की फराहमी। एहतजाजियों का कहना है कि यहाँ एक बार अगर बिजली कट जाए तो आने का कोई वक्त मुकर्रर नहीं होता। सुबह से गई लाइट शाम को भी आ सकती है और रात को भी। ऐसा भी हो सकता है कि अवाम को 2 या 3 रोज बिना बिजली के बिताने पड़े। यहाँ कुछ दिन पहले शौकत नवाज मीर की रहनुमाई में अवाम एहतजाज पर थे और उनकी देरीना मांगों में से एक बिजली की फराहमी थी, लेकिन लगता है कि इस एहतजाज का कोई फायदा नहीं हुआ। इसलिए अवाम एक बार फिर से एहतजाज पर हैं, क्योंकि जब कहीं से कोई सुनवाई नहीं हो रही तो इनके पास एहतजाज के अलावा भला कोई और रास्ता भी क्या रह जाता है।
हम ये कहते हैं, अपना हक मांगते हैं 350 मेगावाट। जब तुम यहाँ 2500 मेगावाट बिजली पैदा होती है, 350 में तुम्हें तो क्या तकलीफ होती है? हमारे एक साबका वज़ीर आज़म ने मुशर्रफ दौर में भी मंगला तहरीक चली थी, तब कहा गया था कि इनके क्या मुतालबात है। तब हमारा यहाँ का वज़ीर आज़म बेगैरत वज़ीर आज़म था जिसका नाम सिकंदर हयात था। उसने जाकर कहा था बिजली नहीं, हमें 9 मर्सिडीज गाड़ी चाहिए। हमारी कीमत 9 मर्सिडीज गाड़ियाँ हैं, हमारी कीमत हमारा हक नहीं। और आपको निकलना होगा, इनके पीछे नहीं, शौकत नवाज मीर जैसे बंदे के पीछे निकलना होगा जो हक पे चलता है, सच पे चलता है।
मुजफ्फराबाद शहर, जो कि पाकिस्तानी मकबूजा Jammu Kashmir की दारुल हुकूमत भी है, यहाँ बिजली भले ही न आ रही हो, लेकिन बिजली के बिल खूब आ रहे हैं। अवाम का इल्ज़ाम है कि जब से यहाँ स्मार्ट मीटर लगाए गए हैं तब से बिजली के बिल 2 से 3 गुना ज़्यादा तक भेजे जा रहे हैं।
जिन लोगों का बिल 300 या 400 होना चाहिए था, उन्हें 3 से 4 हज़ार रुपए का बिजली बिल मिल रहा है। ये सरासर नाइंसाफ़ी है। ऐसा लग रहा है कि हालिया एहतजाज का भी फ़ायदा नहीं हुआ। अवाम का वाजिब सवाल है कि जब यहाँ बिजली ही कभी कभी आती है तो भला बिजली का बिल इतना ज़्यादा कैसे हो सकता है? ज़रूर इसके पीछे कोई साजिश कार फरमा है।
हम ये कहते हैं आटा और बिजली ही मसला है। अगर गरीब आदमी जो 20,000 रुपये कमाता है, 5,000 का बिल आता है, वो बच्चों को खिलाए, किराया दे या बिजली का बिल दे। आपके लिए मसला नहीं है, आपको बहुत बिजली मिलती है, आप हीटर में रोटी पकाते हैं, आपके लिए क्या मसला? मसला तो गरीब के लिए, जिससे जाकर पूछो तुम्हारे पास खाने के लिए आटा है, तुम कैसे बिजली जलाओगे? जब उसे 300 रुपये बिल आएगा, वो शौकत नवाज मीर को और एक्शन कमेटी को दुआएं देगा।
बिजली न होना ऐसा मसला बन गया है जिसकी वजह से इन्हें हर रोज़ दुश्वारी झेलनी पड़ रही है। वैसे बिजली की ये कटौती सिर्फ आम लोगों के लिए है, क्योंकि वीआईपी लोगों के लिए अलग से ट्रांसफार्मर लगाया गया है, जिससे उन्हें 24 घंटे मुसलसल बिजली मिलती रहे। ये सरासर नाइंसाफ़ी है, लेकिन इसके खिलाफ आवाज़ कौन उठाए? बिजली न होने से ताजिरों का कारोबार चौपट हो रहा है तो तालिब इल्मों की तालीम भी मुतासिर हो रही है। इसके अलावा दरिया को रोककर जो बिजली बनाई जा रही है वो केवल पाकिस्तानी शहरों को सप्लाई की जा रही है, जबकि माहौलियात यहाँ का खराब हो रहा है।
आप मुझे बताएं, हमारा आटा सस्ता हुआ, हमारी बिजली सस्ती हुई। इसमें इन्होंने नई नई लिस्ट से जारी करके ताकि अवाम और ताजिरों को आपस में घपला हो, ये आपस में लड़ाई करें और हम एशिया में बैठ के फिर इनके खूब करें।
पाकिस्तानी मकबूजा Jammu Kashmir में ऐसा कोई दिन नहीं गुजरता जब यहाँ के अवाम को बिजली जैसी बुनियादी ज़रूरत के लिए जूझना न पड़े। मौसम चाहे सर्दी का हो या फिर गर्मी का, लोड शेडिंग का मसला हर वक्त बना रहता है। पाकिस्तान ने यहाँ बिजली की कमी को पूरा करने के लिए यकीन दहानी के सिवा कुछ नहीं किया। यहाँ बने पावर प्रोजेक्ट भी केवल आवाम की मुसीबतों का सबब साबित हुए हैं। ऐसे में यहाँ के अवाम साफ तौर पर कह रहे हैं कि अगर बिजली कटौती ज़्यादा ज़रूरी है तो उसका वक्त मुकर्रर कर दिया जाए।
पाकिस्तानी मकबूजा Jammu Kashmir में बिजली बहरान और उसके लिए परेशान होते आवाम की मुश्किलात देखने के बाद एक बार फिर चलते हैं Jammu Kashmir की जानिब। यहाँ पर मकामी सतह पर होने वाली दस्तकारी और इससे जुड़े लोगों के कारोबार को बढ़ावा देने के लिए Jammu Kashmir इंतजामिया की जानिब से कई ठोस इकदामात किए जा रहे हैं।
इस सिमत में जम्मू शहर में जश्न हुनर नामी एग्जीबिशन कम सेल प्रोग्राम का इनकाद किया गया है। महीने भर चलने वाले इस प्रोग्राम में लोगों को एक ही जगह पर मुख्तलिफ तरह के साजो सामान, रिवायती दस्तकारी और मलबूसात की खरीद फरोख्त की सहूलियात दस्तयाब होगी और न सिर्फ जम्मू बल्कि इसके सभी अजला से दस्तकारी के छोटे दरमियानी सतह के कारोबार को बढ़ावा मिलेगा। मजीद तफसील हमारी इस रिपोर्ट में।
Jammu Kashmir के मुख्तलिफ मकामात को कुदरत ने अपनी बेपनाह खूबसूरती से तो नवाजा ही है, इसके साथ ही मकामी दस्तकारों और कारीगरों के हाथों में वो जादुई हुनर है जिसकी कायल पूरी दुनिया है। इसकी मिसाल यहाँ के दीगर शहरों में मुनक़िद होने वाले प्रोग्राम से मिल जाती है, जैसा कि जम्मू शहर में महकमे सनअत व तिजारत की जानिब से जश्न हुनर नामी एग्जीबिशन कम सेल प्रोग्राम का इनेकाद होना। महीने भर चलने वाले इस खास प्रोग्राम में तकरीबन 80 कारोबारी जम्मू कश्मीर की रिवायती दस्तकारी की मसनूआत, मलबूसात और दीगर साजो सामान को पेश कर रहे हैं।
जश्न हुनर जो है कि इंडस्ट्री डिपार्टमेंट की तरफ से आयोजन किया गया। इसमें मेन जो मकसद है, तो जम्मू हाट एक सेंटर बना है, यहाँ पर जितने भी यहाँ के लोकल स्टार्टअप है, आर्टिस्ट हैं और जो यहाँ के लोकल प्रोडक्ट्स हैं, उनको यहाँ पे एक बार डिस्प्ले किया जा रहा है, जिससे कि यहाँ पर पता चले। दूसरा, इनके साथ साथ में इनका स्किल डेवलपमेंट, इनकी हैंड हैंडलिंग, मार्केटिंग कैसे की जाए, प्रोडक्ट की पैकेजिंग किस तरीके से की जाए, ये सब चीज़ें जो है इंडस्ट्री डिपार्टमेंट की तरफ से की जा रही है, जिसमें विभिन्न जिलों से यहाँ पर लोग आए हैं।
शहर के सबसे मसरूफ़ तरीन इलाके में मौजूद जम्मू हाट में जश्न हुनर प्रोग्राम का मकसद दस्तकारों के हुनर को अलग तरह का प्लेटफॉर्म देना है। मसलन यहाँ पर एक जानिब हाथ से बनाए जाने वाले दस्तकारी के प्रोडक्ट्स को सबके सामने रखा गया है, तो वहीं दूसरी जानिब एग्जीबिशन कम सेल के जरिए इनकी खरीदो फरोख्त भी हो रही है। इसलिए प्रोग्राम में शामिल लोग दस्तकारी को मजीद बढ़ावा देने के एतबार से इसे काफ़ी अहम करार दे रहे हैं। इस दौरान एक ख़ास बात यह नज़र आ रही है कि यहाँ रक्स व मौसीकी के प्रोग्राम भी मुनक़िद किए जा रहे हैं, जो ख़रीदारों और शायकीन को काफ़ी पसंद आ रहे हैं।
ये इवेंट जश्न हुनर में आज हमें एक मौका मिला है, अपने सारे अच्छे अच्छे बड़े बड़े एंटरप्राइजेस हम यहाँ पे लगा रहे हैं, एंटरप्रेन्योर्स, बायर्स, सेलर्स सब एक ही रूफ के नीचे आके सब यहाँ पे देख रहे हैं। The thing is कि यहाँ पे एक हम जो हमारा यहाँ पे क्या मकसद है कि हम एक क्राफ्ट्स को रिवाइव कर रहे हैं। My brand the Crafts of India, it stands by we are reviving the crafts and empowering weavers.
Jammu Haat में मुनक़िद हो रहे इस प्रोग्राम में मकामी दस्तकारों की जानिब से बनाए गए One district one products, calligraphy, origami और दीगर मसनूआत को शोकेस करने के लिए अलग अलग स्टॉल्स दिए गए हैं, जहां पर लोगों की अच्छी खासी आमद भी दिखाई दे रही है। नुमाइश में हाथों से तैयार करदा मसनूआत की हाथों हाथ फरोख्त होने से मकामी दस्तकार काफ़ी मुतमईन दिखाई दे रहे हैं।
ये एक जो हमारा प्रोडक्ट है, ये सारा कैलिको आर्ट पे है। कैलिको आर्ट जो है ये हमारे J&K का आर्ट है और ये ओरिजिनेट हुआ था सांबा डिस्ट्रिक्ट में। ये महाराजा रंजीत सिंह के टाइम का आर्ट है, अराउंड 16th 17th century, 17th century का है, 16th century का। तो उस टाइम पे ये महाराजा रंजीत सिंह खुद इसको पैट्रनाइज करते थे और वो लोग, उनको बहुत शौक था इसका, तो आर्टिजन्स तब हमारे बड़ा थ्राइव करते थे। बट उसके बाद क्या हुआ, किसी ने इसको किया नहीं, प्रोटेक्ट नहीं किया और किसी ने इसको वो नहीं किया, तो ये आहिस्ता आहिस्ता आर्ट खत्म हो गया। लेकिन अब thankful to the government of J&K और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की उन्होंने इसको आइडेंटिफाई किया कि ये लैंग्विशिंग आर्ट है और इसको रिवाइव कर रहे हैं।
जम्मू शहर का ये प्रोग्राम दस्तकारों और आम लोगों के लिए ऐसा फ़ायदेमंद मौका बनकर सामने आया है, जिसमें लोगों को एक ही जगह पर जम्मू कश्मीर की रिवायती दस्तकारी और सकाफती विरसे से रूबरू होने का मौका फराहम हुआ है। इसके साथ ही इसकी अहमियत इस बात से भी समझी जा सकती है कि यहाँ पर मकामी दस्तकारों और कारोबारियों को अपने प्रोडक्ट्स को बड़ी बड़ी मार्केट्स तक पहुँचाने के लिए पैकेजिंग, सेल्स और मार्केटिंग जैसे अहम निकात के बारे में तजुर्बा हासिल हो रहा है। ऐसे में दस्तकार और मुताल्लिका सनअत व तिजारत से वाबस्ता अफराद इस तरह के प्रोग्राम्स को वक्तन फ़वक्तन मुनक़िद कराने की ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं।
नाज़रीन, इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। अगले हफ्ते इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।